अब हम लोग इस वीडियो में Financial Leverages स्टार्ट कर रहे हैं। तो Financial Leverages करने से पहले एक बार ये देखिए, Financial Leverage, ओके। जब हम लोग इनकम स्टेटमेंट बनाते थे, क्या बनाते थे? इनकम स्टेटमेंट। उस टाइम में क्या से स्टार्ट करते थे? तो हम लोग सेल्स से स्टार्ट करते थे। सेल्स माइनस क्या करते थे? तो माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो ये हम लोग का क्या आता था? कंट्रीब्यूशन। माइनस फिक्स कॉस्ट, तो ये हम लोग का क्या आता था? फिक्स कॉस्ट माइनस करने के बाद तो ये आता था ईबीआईटी। माइनस हम लोग क्या करते थे? इंटरेस्ट करते थे, तो हम लोग का क्या आता था? ईबीटी, अर्निंग बिफोर टैक्स, यही आता था ना। अब Financial Leverages में, Financial Leverages में रिलेशनशिप बताता था अर्निंग पर शेयर प्लस में ईबीआईटी का। क्या चीज का बताता था रिलेशनशिप? अर्निंग पर शेयर जो पहले था ईबीआईटी, ईबीआईटी एक सेकेंड, ये हम लोग को रिलेशन बताता था EBIT and earning per share, earning per share plus में ईबीआईटी के बीच में रिलेशनशिप बताता था Financial Leverages. और इसका दूसरा जो फॉर्मूला था, क्या था दूसरा फॉर्मूला, वो कैसे आता था? तो वो आता था ईबीआईटी डिवाइड बाय ईबीटी। हमेशा याद रखिए दूसरा फॉर्मूला क्या था? ईबीआईटी बाय ईबीटी। अब देखिए जो ऑपरेटिंग Leverage का था, तो ऑपरेटिंग Leverage के लिए हम लोग का क्या फॉर्मूला था? सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो कंट्रीब्यूशन आता था, कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स कॉस्ट करते थे तो ईबीआईटी आता था। तो हम लोग को ऑपरेटिंग Leverage के लिए फॉर्मूला था कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। बट यहाँ पे Financial Leverages के लिए क्या फॉर्मूला था? तो Financial Leverages के लिए हम लोग का फाइनेंस, Financial Leverages के लिए फॉर्मूला था EBIT by EBT, EBIT by EBT, ये हम लोग का फॉर्मूला था। अब ध्यान दीजिए, यहाँ EBIT by EBIT minus interest भी तो लिख सकते हैं ना। देखिए हम लोग ईबीआईटी से माइनस कर क्या करते हैं, इंटरेस्ट माइनस करते हैं, तो हम लोग का क्या आता था? ईबीटी आता था। ईबीआईटी में से इंटरेस्ट माइनस करने के बाद हम लोग का क्या आता था? ईबीटी आता था। अब इसे ही हम लोग इस तरह से भी तो लिख सकते हैं ना, ईबीआईटी का देखिए, ईबीआईटी का तो हम लोग ईबीआईटी लिख दिए, ये हो गया। अब ईबीटी के बदले, ईबीटी के बदले हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट करते हैं तो ईबीआईटी आता था, तो इसलिए हम लोग यहाँ लिख सकते हैं ना ईबीआईटी बाय इंटरेस्ट। ये तो समझ में आ गया। तो ये हम लोग का हो गया फर्स्ट फॉर्मूला, ये जो था ये हम लोग का हो गया फर्स्ट फॉर्मूला। अब सेकेंड फॉर्मूला क्या होता है इसका, किसका, तो Financial Leverages का। तो Financial Leverages का होता है डिग्री ऑफ Financial Leverages, इसमें फॉर्मूला होता है percentage change in earning per share, earning per share में कितना चेंज हो रहा है divide by percentage change in EBT, EBIT, sorry EBIT, percentage change in क्या हुआ, ईबीआईटी। तो ये हम लोग का दो फॉर्मूला हो गया Financial Leverages का। इसमें भी हम लोग ब्रेक इवन पॉइंट में ब्रेक इवन पॉइंट करेंगे, Financial Leverages का ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है वो भी हम लोग इसमें भी देखेंगे, बट पहले ये जो दो फॉर्मूला है वो आप लोग को समझ में आ गया, ये कमेंट करके बता दो, कमेंट नहीं चैट में बता दो या जैसे भी। अब ध्यान दीजिए, जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो ये तो आप लोग को समझ में आ गया, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट करते थे माइनस कंट्रीब्यूशन, तो हम लोग का सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट तो कंट्रीब्यूशन आता था, माइनस फिक्स कॉस्ट तो ईबीआईटी आता था, माइनस इंटरेस्ट तो ईबीटी आता था, फिर माइनस हम लोग क्या करते थे, टैक्स करते थे, तो क्या आता था, earning after tax divide by number of equity share. अगर प्रेफरेंस शेयर नहीं होता था तो हम लोग का क्या आता था, अर्निंग पर शेयर। अब इस अर्निंग पर शेयर प्लस में ईबीआईटी, इस दोनों का रिलेशनशिप किसको क्या बताता था, तो इस दोनों का रिलेशनशिप बताता था डिग्री ऑफ Financial Leverages. और दूसरा फॉर्मूला क्या होता था Financial Leverages का, तो ईबीआईटी बाय ईबीटी होता था। EBIT by EBT minus interest भी कर सकते हैं, तो ये भी हम लोग का कोई प्रॉब्लम नहीं है जो अभी हम लोग के है। अब हम लोग थ्योरी पार्ट इसमें देखते हैं, तो यहाँ क्या लिखा हुआ है, तो सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ Financial Leverages may be defined as the use of fund with a fix cost in order to increase the earning per share. तो यहाँ पे फिक्स कॉस्ट को किस तरह से यूज करना है, फिक्स कॉस्ट को किस तरह से यूज करना है कि यहाँ पे अर्निंग पर शेयर इंक्रीज हो सके, अर्निंग पर शेयर इंक्रीज हो सके, मतलब शेयर होल्डर का जो वेल्थ होता है, जो शेयर होल्डर का वेल्थ होता है वो इंक्रीज हो पाए, यही हो गया। अगर फिर नीचे क्या रखा, in other words it is the use of company's fund on which it pays the limited return, it pays the limited return. फिर Financial Leverage involves the use of fund obtained at a fixed cost in the hope of increasing the return on return to common common stake holders. तो यहाँ पे स्टॉक होल्डर्स, तो कॉमन स्टॉक होल्डर का मतलब क्या होता है, इक्विटी शेयर होल्डर। आप लोग ये भी लिख लीजिए, कहीं पे ऊपर में ही लिख लीजिए, इस पेज के ऊपर में लिख लीजिए कॉमन स्टॉक होल्डर। तो कॉमन स्टॉक होल्डर को हम लोग क्या बोलते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर। हमेशा ये जो पॉइंट लिखवा रहा हूँ, ये जो पॉइंट इससे पहले लिखाया था ईबीआईटी और ऑपरेटिंग क्या था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, दोनों एक होता था। इसी तरह से कॉमन स्टेक होल्डर को हम लोग क्या बोलते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर। तो ये जो अगर कॉमन स्टेक होल्डर कहीं सम्स में आ जाता है तो उस टाइम में आप लोग ये नहीं सोचने लगोगे कि हाँ क्या होता है। अगर ऐसे लिख रहोगे और जब भी पेज पलटाओगे, जब भी आप लोग रिवीजन करोगे तो उस टाइम में आप लोग को बुक के एकदम ऊपर में मिल जाएगा, तो आप लोग को ये याद रहेगा, इसलिए ऊपर में ही लिख लो। और जो मार्किंग होता है वो बुक में ही करो, जो लिखना होता है बुक में ही करो। और प्लस में जो कॉन्सेप्ट का होता है उसका एक अलग कॉपी होना चाहिए, कॉन्सेप्ट का अलग कॉपी होना चाहिए। और जो भी एग्जाम्पल है, इलस्ट्रेशन है और प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो बैक क्वेश्चन है, ये तीनों के लिए आप लोग रफ में भी कर सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट किसी सम्स में अगर आप लोग फंस रहे हो, किसी सम्स में आप लोग को प्रॉब्लम हो रहा है, उस सम्स में जो पॉइंट में, जिस पॉइंट में आप लोग को प्रॉब्लम हो रहा है वो आप लोग हिंदी में लिख सकते हो या इंग्लिश में लिख सकते हो, उसी सम्स के आसपास में लिख लेना है। जो सॉल्यूशन दे रखा होगा हम लोग को बेस्ट इसमें, जैसे मैट हो, ये हो गया, मैट में हो गया, जैसे मान के रखो ये था इलस्ट्रेशन नंबर टू था, ओके।
इस सम्स में अगर आप लोग को कहीं प्रॉब्लम हुआ होगा तो इस सम्स में बस आप लोग यहाँ पे जो पेज दे रखा हुआ है यहीं पे, यहाँ पे भी लिख सकते हो, या किसी पॉइंट में अगर आप लोग को इधर भी किसी पॉइंट में प्रॉब्लम हो रहा होगा तो वहाँ आप लोग लिख सकते हो। इससे क्या होगा, जब रिविजन करोगे तो उस टाइम में आप लोग को बहुत ही ईजी हो जाएगा। ओके, अब हम लोग आ जाते हैं जहाँ पे कर, कर रहे होते थे, तो ये भी आप लोग को समझ में आ गया। अब क्या दे रखा हुआ है यहाँ पे, Financial Leverages. तो Financial Leverages का फॉर्मूला यही था, EBIT divide by EBT, जो अभी हम लोग पह-, पहले से करके आए हैं। अब ईबीआईटी कैसे निकालते थे, तो ईबीआईटी हम लोग निकालते थे सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो हम लोग का आता था क्या, कंट्रीब्यूशन आता था। कंट्रीब्यूशन माइनस क्या, फिक्स कॉस्ट करते थे तो हम लोग क्या आता था, ईबीआईटी आता था। तो यही लिखा हुआ है, इसे हम लोग इस तरह से लिखे सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो ये हम लोग का आता था कंट्रीब्यूशन माइनस हम लोग करेंगे फिक्स कॉस्ट, तो ये हम लोग का क्या आ गया, ईबीआईटी। तो अगर आप लोग को इस तरह से लिखना है या इस तरह से लिखना है, हॉरिजॉन्टल लिखना है या वर्टिकल लिखना है, जैसे भी लिखना है वो लिख सकते हो। अब ईबीटी कैसे निकलता था, तो ईबीटी, तो यहाँ पे ईबीआईटी माइनस हम लोग क्या करते थे, इंटरेस्ट करते थे, तो हम लोग क्या निकल के आता था, ईबीटी निकल के आता था। यही बस हम लोग यहाँ करते थे क्या चीज़ में, हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वर्टिकल में लिखा, यहाँ हम लोग करते थे वर्टिकल में, ये यहाँ लिखा हुआ है हॉरिजॉन्टल में। तो बस इतना सा डिफरेंस है। आगे जब बढ़ते हैं तो डिग्री ऑफ Financial Leverages, यहाँ पे क्या रिलेशनशिप किस किस के बीच में होता था, तो डिग्री Financial Leverages में, तो Financial Leverages में रिलेशनशिप होता था EBIT and earning per share का, ईबीआईटी अर्निंग पर शेयर का। तो इसके लिए फॉर्मूला हम लोग को दे रखा है डिग्री ऑफ Financial Leverages का, percentage change in earning per share, ये earning per share divide by percentage change in EBIT, जो ये रहा हम लोग का ईबीआईटी। तो ये हम लोग का दो फॉर्मूला किसका हो गया, तो ये हो गया हम लोग को Financial Leverages का, ये दो फॉर्मूला हो गया जो हम लोग कॉपी में अभी लिख चुके हैं। ये हम लोग का रहा दो फॉर्मूला जो है Financial Leverages का, यही दोनों फॉर्मूला ये हो गया। अब ध्यान दीजिए, जब आगे बढ़ते हैं हम लोग को, तो ये बस हम लोग को दिखाया हुआ है कि किस तरह से निकालेंगे। जो परसेंटेज चेंज इन क्या था, अर्निंग पर शेयर, तो earning per share percentage change कैसे निकालेंगे, तो हम लोग जो भी चेंजेस रहेगा, क्या रहेगा, जन, जो भी चेंजेस रहेगा earning per share divide by base earning per share, ये आ गया हम लोग का change in earning per share whole divide by percentage change in, change in क्या, तो चेंज इन ईबीआईटी, जो भी बेस ईयर का ईबीआईटी रहेगा, इसे अगर हम लोग लिखना चाहेंगे तो हम लोग लिख सकते हैं ना, percentage change in earning per share divide by earning per share into EBIT, जो सबसे नीचे है वो सबसे ऊपर चला जाएगा, EBIT divide by percentage change in EBIT, change in EBIT, इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं जो यहाँ पे लिखा हुआ है। ओके, अब यहाँ पे अर्निंग पर शेयर कैसे निकालते थे, तो अर्निंग पर शेयर निकालने के लिए हम लोग कैसे जाते थे, तो सबसे पहले सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, तो हम लोग को कंट्रीब्यूशन आता था, माइनस हम लोग फिक्स कॉस्ट करते थे तो हम लोग का आता था ईबीआईटी। अब ईबीआईटी में से हम लोग इंटरेस्ट पहले माइनस करते थे तो हम लोग क्या आता था, अर्निंग बिफोर टैक्स, फिर माइनस टैक्स करते थे तो हम लोग क्या आता था, अर्निंग आफ्टर टैक्स। अगर डिविडेंड क्या होता था, प्रेफरेंस डिविडेंड होता तो हम लोग माइनस करते थे, अदरवाइज माइनस नहीं करते थे, और डिवाइड बाय करते थे number of equity share holder, तो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर, तो हम लोग को क्या आता था, अर्निंग पर शेयर, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए Earning before interest interest and tax, उसमें से पहले क्या किया, माइनस किया इंटरेस्ट, फिर माइनस किया टैक्स, वन माइनस टैक्स मतलब टैक्स माइनस किया, फिर अगर डिविडेंड होता तो डिविडेंड माइनस किया, डिवाइड बाय क्या किया तो number of number of share. तो हम लोग का क्या निकल के आ गया यहाँ पे, अर्निंग पर शेयर। अब टैक्स तो टैक्स होता है। अब डिग्री ऑफ Financial Leverages के लिए हम लोग का फार्मूला क्या होता था, डिग्री ऑफ Financial Leverages का हम लोग का फार्मूला था, यहाँ लिखता हूँ EBIT divide by EBT, ये हम लोग का फार्मूला होता था EBIT divide by EBT। अब ईबीआईटी में, ईबीआईटी में अगर टैक्स हो, अगर टैक्स हो ईबीआईटी में तो क्या होगा, ईबीआईटी माइनस टैक्स हो जाएगा। फिर ईबीटी कैसे निकालते थे, तो EBT EBIT minus interest minus, देखिए ईबीआईटी में अगर टैक्स हो तो अगर हम लोग क्या करेंगे, ईबीआईटी फिर वन माइनस क्या कर देंगे, टैक्स कर देंगे, टैक्स के बाद निकालना होगा तो फिर यहाँ देखिए ईबीटी, हाँ तो ईबीआईटी माइनस हम लोग क्या करेंगे, तो माइनस क्या करते थे हम लोग, तो माइनस करते थे इंटरेस्ट, ये इंटरेस्ट माइनस हो गया। अगर यहाँ टैक्स होगा, क्या होगा यहाँ पे, अगर यहाँ पे टैक्स होगा तो हम लोग टैक्स को भी माइनस करेंगे। तो टैक्स को माइनस कैसे करते हैं, तो वन माइनस टैक्स। अगर डिविडेंड होगा किसका, तो प्रेफरेंस शेयर का, तो ये भी हम लोग माइनस करेंगे डिविडेंड ऑफ प्रेफरेंस शेयर। तो इससे हम लोग का क्या निकल के आया जाएगा, अर्निंग पर शेयर के लिए जो भी मतलब जो भी इक्विटी शेयर होल्डर के लिए जो अवेलेबल पैसा होता है वो हम लोग को निकल के आ जाता है, ठीक है। अब देखिए फिर डिग्री ऑफ Financial Leverages, तो डिग्री ऑफ Financial Leverages में क्या आ गया, इंटरेस्ट आ गया, सबसे पहले ईबीआईटी आ गया। अगर टैक्स के साथ, देखिए ये तो जो था तो ये हम लोग को टैक्स के साथ करना था, ये आप लोग को याद रखना है। टैक्स के साथ अगर रहेगा, अगर सम्स में टैक्स भी दे रखा होगा तो हम लोग को इस तरह से डिग्री ऑफ Financial Leverages निकालना होगा। अब ध्यान दीजिए, एक हो गया ये, अब टैक्स होगा तो हम लोग क्या करेंगे, ईबीआईटी, फिर EBIT minus interest minus preference dividend, dividend तो ये हो गया प्रेफरेंस डिविडेंड डिवाइड बाय इस प्रेफरेंस डिविडेंड के वजह से हम लोग को जो भी प्रेफरेंस डिविडेंड होता है उसके वजह से हम लोग को यहाँ पे टैक्स देना होता है। किसको टैक्स देना होता है, तो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देना होता है कंपनी उसको, गवर्नमेंट को। तो ये जो होगा यहाँ पे टैक्स हमको देना पड़ता है। देखिए पहले इंटरेस्ट के वजह से हम लोग को टैक्स सेविंग होता था, जो इंटरेस्ट हम लोग पे करते थे उस पर हम लोग को टैक्स सेविंग होता था, बट अगर प्रेफरेंस डिविडेंड पे टैक्स लग रहा है, किस पे, डिविडेंड पे टैक्स लग रहा है, तो उसके वजह से टैक्स सेविंग नहीं होता है, इसलिए हम लोग डिवाइड बाय क्या करेंगे, वन माइनस टैक्स करेंगे। ओके, तो ये हम लोग का था फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट के लिए। तो फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट जब भी आप लोग को निकालना होगा तो हम लोग को किस किस तरह से निकालना है, तो earning before interest and tax, फिर divide by earning before interest and tax minus interest minus preference dividend अगर सम्स में दे रखा होगा तो, और उसके बाद जो टैक्स दे रखा हुआ है प्रेफरेंस पे सी डी टी, जो ये हम लोग को सी डी टी दे रखा होगा वो भी हम लोग को क्या करना है, माइनस करना है। वो कैसे, तो वन डिवाइड बाय टैक्स करके। तो ये हो गया आप लोग को। अब ध्यान दीजिए जो हम लोग का मेन फॉर्मूला दे रखा हुआ था किसका, डिग्री ऑफ Financial Leverages का, तो वो हम लोग का फॉर्मूला ये आ गया कि EBIT by profit before tax या ईबीटी।
earning before tax. तो इस तरह से अगर देखा जाए तो कितना हम लोग के पास फॉर्मूला हो गया, तो वो एक बार हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे। ये देखिए डिग्री ऑफ Financial Leverages, इसके लिए सबसे पहला फॉर्मूला क्या होता था, तो सबसे पहला फॉर्मूला होता था EBIT by earning before tax. यही आप लोग को याद में रखना है। देखिए जो अभी हम लोग थ्योरी पढ़ के आए उसमें उसका जो समरी एक तरह से बोल सकते हैं, ये हम लोग को अभी करना है, मतलब कितना फॉर्मूला याद करना है, कितना फॉर्मूला हम लोग को ध्यान में रखना है, लर्निंग करना है, वो अभी हम लोग लिख रहे हैं। तो ये हो गया क्या, EBIT divide by EBT। इससे ही हम लोग दूसरी तरह से किस तरह से लिख सकते थे, इसे लिख सकते थे EBIT by EBIT minus interest. तो ये हम लोग का हो गया फर्स्ट फार्मूला। सेकेंड फार्मूला अगर हम लोग देखेंगे, अगर टैक्स होता है तो हम लोग क्या करेंगे, EBIT फिर वन माइनस टैक्स कर देंगे, फिर divide by EBIT minus interest bracket close, क्योंकि EBIT minus interest उसके बाद तो टैक्स होता था ना, तो उसके बाद टैक्स अगर होगा तो वन माइनस टैक्स कर देंगे, ये आ गया। फिर माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड अगर होता है तो preference dividend divide by one minus tax, यही फॉर्मूला दे रखा था ना। अगर सीडीटी भी होगा तो हम लोग वन माइनस टैक्स करेंगे, अदरवाइज वन माइनस टैक्स नहीं करेंगे डिवाइड बाय में। अब नेक्स्ट फॉर्मूला जब देखेंगे तो नेक्स्ट फॉर्मूला हम लोग का हो जाएगा EBIT, अगर टैक्स नहीं दे रखा, देखिए एक कॉर्पोरेट टैक्स होता है, एक कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, ये एक हो गया टैक्स जो नॉर्मल टैक्स होता है उसे हम लोग बोलते हैं कॉर्पोरेट टैक्स, ओके। एक हो गया सीडीटी, तो ये जो हो गया सीडीटी, तो ये हो गया सीडीटी, तो ये आ गया हम लोग का कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स। तो कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स अलग होता है जो सिर्फ डिविडेंड पे लगता है, एक कॉर्पोरेट टैक्स अलग होता है जो हम लोग को ओवरऑल टैक्स लगता है। तो यहाँ पे अगर ओवरऑल टैक्स जो कॉर्पोरेट टैक्स होता है वो हम लोग को नहीं है, बट यहाँ पे कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स है, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, तो उस केस में हम लोग करेंगे EBIT माइनस क्या करेंगे यहाँ पे इंटरेस्ट कर देंगे, और इसमें से माइनस करेंगे हम लोग को क्या करना है माइनस, तो preference dividend divide by one minus tax, क्योंकि कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स के वजह से हम लोग को टैक्स का सेविंग नहीं होता है, उसके वजह से हम लोग को टैक्स एक्स्ट्रा लगता है, इसलिए हम लोग इस तरह से करेंगे। फिर नेक्स्ट में हम लोग जब, जब आते हैं तो चौथा नंबर का फॉर्मूला, तो चौथा नंबर का फॉर्मूला ये हो गया percentage change in earning per share divide by percentage change in EBIT। तो ये समझ में आ गया आप लोग को। इस तरह से आप लोग को Financial Leverages में कितना फॉर्मूला याद करके रखना, तो चार फॉर्मूला आप लोग को याद करके रखना। सबसे मेन फॉर्मूला जो हो गया वो मेन फॉर्मूला क्या हो गया, तो ये मेन फॉर्मूला क्या EBIT बाय EBT। फिर दूसरा फॉर्मूला क्या हो गया, percentage change in earning per share divide by percentage change in, uh, earning before interest and tax. अगर कॉर्पोरेट टैक्स भी होता है, क्या होता है, कॉर्पोरेट टैक्स भी होता है, प्लस में डिविडेंड टैक्स भी होता है, तो हम लोग को इस तरह से यूज करना है। अगर सिर्फ यहाँ पे डिविडेंड टैक्स होता है तो हम लोग को इस तरह से यूज करना है, और डिविडेंड भी अगर होगा तो इस तरह से हम लोग को यूज करना है। और ये दोनों बेसिकली Financial Leverages में क्या आ गया, ब्रेक इवन पॉइंट। अगर ब्रेक इवन पॉइंट बोलेगा Financial Leverages का तो इस तरह से हम लोग को ये जो सेकंड नंबर का थर्ड नंबर का फॉर्मूला दे रखा हुआ है वो हम लोग को यूज करना है। ओके, जब आगे बढ़ेंगे, अब, अब हम लोग जब आगे बढ़ते हैं तो हम लोग को क्या दे रखा हुआ है, situation 1, situation 2 and situation 3 दे रखा हुआ है। ये हम लोग करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके।